दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हो तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने यूट्यूब चैनल में अपना बैंक अकाउंट को कैसे ऐड करेंगे, कैसे जोड़ेंगे। दोस्तों जब आपका यूट्यूब चैनल में हंड्रेड डॉलर कंप्लीट होगा तो यूट्यूब उस पेमेंट को आपको बैंक अकाउंट में सेंड करेगा, लेकिन इससे पहले आपको अपना बैंक अकाउंट को लिंक करना होगा अपना यूट्यूब चैनल से, यानी कि अपना एडसेंस अकाउंट से। तो कैसे लिंक कर सकते हैं, कैसे जोड़ सकते हैं, मैं आपको इसका सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। लेकिन पहले बताता हूं कि वीडियो को स्किप करके मत देखना, नहीं तो अगर आप गलती करते हैं लिंक करने के टाइम तो आपका प्रॉब्लम होगा पेमेंट के टाइम, ठीक है। तो आपको वीडियो को पूरा देखो पहले, उसके बाद अपना बैंक अकाउंट को अपने यूट्यूब चैनल में जोड़ना। उसके बाद दोस्तों जब आपके यूट्यूब चैनल में हंड्रेड डॉलर कंप्लीट होगा तो यूट्यूब उस पेमेंट को आपको बैंक अकाउंट में सेंड कर देगा। तो कैसे जोड़ना मैं चलिए आपको इसका पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताता हूं कि आपको बैंक अकाउंट ऐड करने का टाइम एक स्विफ्ट कोड का जरूरत पड़ेगा, जो कि आपके ब्रांच का, ठीक है, आपका बैंक का जो स्विफ्ट कोड होता है तो उसका जरूरत पड़ेगा। तो उस स्विफ्ट कोड को आप कैसे निकाल सकते हैं, यहाँ पर मैं आईएफएससी कोड का बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, स्विफ्ट कोड का जरूरत पड़ता है। तो स्विफ्ट कोड आपको कहाँ से पता चलेगा, मैं आपको वीडियो के एंड में आपको बता दूंगा आखिर अपना स्विफ्ट कोड कहाँ से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर इससे पहले चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर देना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब दोस्तों मैं चलिए आपको लाइव यहाँ पर अपने एडसेंस अकाउंट में अपना बैंक अकाउंट को जोड़ करके दिखाऊंगा, यहाँ पर लिंक करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे ऐड करना है, तो यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, आप अपने YouTube channel के एडसेंस अकाउंट को जैसे ओपन करेंगे तो आपको पहले यहाँ पर अगर आपका हंड्रेड डॉलर कंप्लीट हो गया है, जैसे कि देखते हैं मेरा हंड्रेड डॉलर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, तो हंड्रेड डॉलर कंप्लीट होने पर ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर एक्शन बटन दिया जाएंगे, जो कि देखते हैं यहाँ पर एक्शन बटन मिल जाएगा। और अगर आपको एक्शन बटन नहीं भी मिल रहा है तो आपको क्या करना है, आप चाहे तो यहाँ पे इस एक्शन बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने देख सकते हैं, मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ। तो आपके सामने दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप चाहे तो अपडेट पर क्लिक कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एड पेमेंट मेथड का जो ऑप्शन मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है, एड पेमेंट मेथड पर, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ से अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर ये एक्शन बटन दिखाई ना दे रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है पेमेंट वाला ऑप्शन पर। इस प्रकार से मैं पेमेंट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। अब पेमेंट वाला ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो ऑप्शन फिर से यहाँ पर आ जाएगा। देखते हैं मेरा ऑप्शन आ चुका है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जो कि देखते हैं एड पेमेंट मेथड का। तो आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। एंड दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक फॉर्म यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो इस फॉर्म को आपको पूरी तरह से फिल करना है और यहाँ पर आपको एकदम बिल्कुल सही सही चीज़ आपको यहाँ पे फिल करना ताकि आपका पेमेंट आने में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आपको यहाँ पे एक एक स्टेप करके दिखाने वाला हूँ जो कि आपको कैसे यहाँ पर जो कि पूरे फॉर्म को भरना है, कैसे अपना बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पहला जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पर ये वाली देख सकते हैं बेनिफिशियरी आईडी, तो इसको चाहे तो आप भर सकते हैं या फिर इसको खाली छोड़ सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर मिलता है नेम ऑन बैंक अकाउंट, यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट में जो भी आपका नाम है तो उस नाम को आपको यहाँ फिल करना है। आपके खाते में आपका जो नाम है उस नाम को आपको यहाँ पर एंटर करना है, यहाँ पर इस जगह पे, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे मिलता है बैंक नेम, तो आपको आपका बैंक का नाम देना है, जो भी आपका बैंक का नाम है उस नाम यहाँ पर फिल कर लेना है। और उसके बाद आईएफएससी कोड, आपको अपने बैंक का आईएफएससी कोड को देना है। और जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया जो कि स्विफ्ट कोड भी आपको लगेगा, तो स्विफ्ट कोड देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिल करना होगा। तो ये स्विफ्ट कोड आप कैसे निकाल सकते हैं मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा, ठीक है। तो उसके बाद देखते हैं यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल करना है और फिर से आपको रीटाइप अकाउंट नंबर देना है, यानी कि दो बार आपको यहाँ पर, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी दोनों जगह आपको अकाउंट नंबर फिल कर लेना है, ठीक है, रिपीट करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर इस पर टिकअप करके और यहाँ पर सेव पर आपको क्लिक करना है। जल्दी से मैं चलिए इसको पूरा फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे की प्रोसेस बताता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों मैंने इस प्रकार से यहाँ पे पूरी फॉर्म को फिल कर लिया हूँ। यहाँ पर अपना नाम वगैरह सारा चीज़ यहाँ पे फिल कर लिया हूँ, अकाउंट नंबर स्विफ्ट कोड भी यहाँ पे डाल दिया हूँ। और उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे सेट एज प्राइमरी पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, इस पर ऑलरेडी क्लिक भी रहेगा यहाँ पर। तो उसके बाद यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं सेव पर क्लिक कर देता हूँ। एंड दोस्तों जैसे सेव पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर दोस्तों आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपको एक्शन बटन मिल रहा है तो यहाँ पर एक बार मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ आपके सामने। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वो ऑप्शन यहाँ से रिमूव हो चुका है, जो ऑप्शन यहाँ पर था वो ऑप्शन रिमूव हो चुका है जो कि पेमेंट ऐड करने वाला। और यहाँ पर मैं पेमेंट वाला ऑप्शन पर जाता हूँ तो यहाँ पर चलिए आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखते हैं मेरा सक्सेसफुली यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐड कर सकते हैं। तो अब दोस्तों मैं चलिए आपको बताता हूँ जो कि आखिर अपना स्विफ्ट कोड कैसे निकाल सकते हैं अपना बैंक का, ठीक है। तो स्विफ्ट कोड जानने के लिए आपको अपना बैंक मैनेजर से संपर्क करना है और उसको बोलना है कि इस बैंक का मुझे स्विफ्ट कोड चाहिए। तो पहले कोई सवाल भी आपसे कर सकते हैं, तो आपको सिंपल उसका आंसर कर देना। वो यही पूछेगा स्विफ्ट कोड क्या करोगे, तो आपको बता देना कि ऐसा ऐसा यूट्यूब चैनल है तो यहाँ पर मुझे जरूरत है, ऐसे बैंक अकाउंट ऐड करना है, ठीक है। और उसके बाद अगर बैंक मैनेजर अगर आपको नहीं देता है तो आप गूगल से भी निकाल सकते हैं। तो गूगल से कैसे निकालना है इसके लिए पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, जो कि उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना।